है हैल स्टुडेंट्स कैसे हैप सबी आप सरे ची होंगे मैं दी साफ स्वागत करते हूं कि अपनी परिवाब फिजिक्स गुरू में जहां हम पढ़ रहे हैं गिरीजेशन के लिए फिजिक्स चैमिस्ट्री और मैथ सी क्लास हमारी कैमस्टी के लिए है और इसमें हमारे बेसी सीटी एंड केमस्टी ओपरिं ये हमारी युनेट फोल है और इसका हम आज टोपिक पढ़ेंगे आरोमेटिसी एन हकल सरूल थीक है तो इसमें पहले आप लिख लेना ऐरोमै T.C. यह आरहमेटिसीटी पढ़ेंगे पहले फिर हकल महीघसूल है हुस्त है डीक है अरोमेटिसि कि बना किस से लिए गया है लेटिन सब्द और यानि गंध गंध इस्मेल घाल कि और गंध कंपाउंड है वो क्या रखते हैं कि विशेश विरकार की इस विद्ध और यानि गंध रखते हैं और जब वे जलाई जाते हैं, वो क्या काले रंग का धुआ छोड़ते हैं, इस quality is called aromaticity, और यही गुन क्या कहलाता है, aromatic ता aromaticity कहलाता है, तो इसमें क्या है, एक बार बता दू, aromatic सब्द लेटिन भासा के अरमा से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है गंद, order, aromatic योगी कों में विशेज पिरकार की गंद होती है, तता ही जिलाने पर काले रंग का धुआ देते हैं, और यही गुन क्या कहलाता है, aromatic ता कहलाता है, एक बार बार बिसका screenshot लेलो, फिर हम पढ़ेंगे हकल्स रूल, अब पढ़ेंगे हम हकल्स रूल, तो हकल्स रूल, तो हक जिसे 4N प्लस 2 पाई एलेक्टरोन, क्या 4N प्लस 2 पाई एलेक्टरोन का नियम भी कहते हैं, तो इसे हम अभी लिखेंगे, समझेंगे, तो इसमें क्या कहा हो, नोने, aromatic योगी को के लिए क्या बताए, कुछ विशेशता है बताए, तो वह हम देखेंगे, तो पहरे लिख ल हकर गे रूल फोर जो वे गया निक हकलता है, किसके लिए दिया गाए था वो रूल, एरोमेटिसिटी रूल फोर आरूमेटिसिती धिज विज इस विजयए is called the rule of 4n plus 2 pi electron. pi electron according to according to Hakkul according to Hakkul aromatic compound have the following characteristic. यहां आई हैं. तो Hakkul ने एक Hakkul ने एरोमेटक्ता के लिए वेग्यानिक Hakkul ने एक नियम दिया था. जिसे 4n plus 2 pi electron का नियम भी कहते हैं. Hakkul के अनुसार aromatic, जो योगिक है, compound है, में नियम्न क्या होते हैं? विशेश्टा ही होते हैं, characteristic होते हैं. तो अब क्या करते हैं? उन विशेश्टाओं को देख लेते हैं. तो aromatic compounds are, यह उसकी विशेश्टा है. aromatic compounds are conjugated cyclic planar. cyclic planar. क्या है यह? पहली विशेश्टा क्या है इसमें? जो aromatic योगिक है, वो कैसे होते हैं? Conjugated यानि सन्युगमित और cyclic यानि चक्रिया और planar. planar यानि सम्तल होते हैं. तो second क्या है? अधना नमबर ओफ। दा नमबर ओफ। पाइलक्टोन दा नमबर ओफ। पाइलक्टोन इस फोर एन प्लस तू. 4N plus 2 where यह 4N plus 2 है जो यह N है where N is a whole number is a whole number whole number तो क्या होगा N 0, 1 2, 3 ठीक है next क्या है it is it is also called the rule of rule of 4N plus 2 4N plus 2 तो पहले वाला हमारा हो गया यानि aromatic yogic sanigumit चक्रिय सम्थल होते हैं जो aromatic compounds are conjugated cyclical planner जो second क्या है the number of pi electron is 4N plus 2 where and is a whole number N की value क्या 0, 1, 2, 3 and so on आइसी रखके देख लेंगे हैं तो क्या है pi electron की संख्या 4N plus 2 होती है जहाँ N एक पूर्णांग संख्या है और जो यह क्या है it is also called the rule of 4N plus 2 इसे 4N plus 2 का यह ऐसे इधर से यहां आशे लिख लेना 4N plus 2 का नियम भी कहते हैं तो एक बार इसे एक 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 जामपल की तरह देख लेंगे क्या चीज के इसमें consecutive है cyclic है planner है कैसा है यह हमें एक एक जामपल एक दू एक जामपल लेकर समझेगे एक बार पहले इसका screenshot ले लो और aromatic compound कैसा होना चाहिए यह एक जामपल अब हम समझ के देखे है cyclic होना चाहिए cyclic होना चाहिए और दूसरा planner होना चाहिए cyclic planner consecrated corn zoo rated or camera to a number cha compound must have compound must have four and plus two by electron ठीक है तो एन क्या है है यहां वियर जो एन है वो zero whole number है two three तो अगर एन की value क्या रखके देखे जीरो यहां मैं रखके देखती हूँ सबकी value तो अगर एन में जीरो रखके देखें तो four multiply zero plus two ऐसी तो रखोगे ऐसी तो रखोगे रख लोगे ना तो कितना आएगा टू अगर वन रखे तो वन रखके देखो अगर वन रखे तो क्या होगा four zero पिज़गा वन रख दे प्लस टू तो फोर बंजा फोर प्लस टू कितना होगे six और थिरी रखके देखो यहां से इंदर आ जाओं यहां अगर थिरी रखके देखें four multiply three प्लस टू तो कितना आ जाएगा four three जा 12 प्लस टू 16 नहीं टू रखोगे ना पहले four two जा eight और two ten अगर थिरी रखें तो four three जा 12 और two fourteen ठीक है अब जो four रखके देखें four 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 जा 16 और टू 16 और टू 18 यह तो देखो एक दो एकजाम पर लेकर देखो जैसे हमने यह ले लिया हरे कारबन पर क्या है यह किया है बेंजीन हरे कारबन पर हैच है कितने कारबन है चए कारबन है तो सबस्क्राइब देखो क्या है यह साइकलिक है अना दिख रहा है साइकलिक है यह अभी प्लाना अब लाद मितलें सबस्रा एक यो पाइस्पिक 2 कि हॡश द्लान जाने एक इस व्छ बैंसे प्मिर्ट करें को सब्सों करने को यह थैप हो इस UM सबна है UPjor फिल्फा क्या होगा थीखेंगे तो क्या होगा थीखिए जो है क्यासे होका अगर इससे कंपार्ड में कितने फोर स्पी माme had a SP3 hybridization होगा 3 sigma है तो SP2, 2 sigma है तो SP, ऐसे ध्यान रख लोगे, या फिर हम ऐसे भी रख सकते हैं, अगर 0 pi है, 0 pi है, तो क्या होगा, SP3 hybridization, और 1 pi है, तो क्या रखेंगे, SP2 hybridization होगा, अगर 2 pi है, तो क्या होगा, SP hybridization, यह पता ही होगा, तो आप देखो, इस से पहले वाले वेडियो में हमने सारा पढ़ लिया, यह जो बेंजीन है, तो यह क्या है, SP2 hybridization है, क्यों देखो, इस यहां क्या है, double bond है, 1 pi bond है, 1 sigma bond, 1 pi bond, 1 pi bond, 1 sigma bond, तो Pi Обunn कितने होगे तो यह क्या है यहां क्या हो गया अगर क्या है तीन सिम्गा बॉंड है तीन सिंगा बॉंड्ड है अगर एक Pi बॉंड है और Hearts In a Bishop Scripture म्यशए्जРЕशन है उसेते सोलो कर रहा है एक विम्र1 डांव में तो कितने होगे दो दो, दो चार, दो छार, तो 6 πाई है, तो ये क्या है, इसको भी फोलो कर रहा है, ये रहे 6 है, 4N प्लस 2 πाई लग रोन के, रूल को भी क्या कर रहा है, फोलो कर रहा है, और क्या है, पाई, सिग्मा पाई, तो क्या है, पाई, शिग्मा पाई, तो पहला ये होगया हमारा, दूसरा एक और लेके देखो, पहला, दूसरा एक्जामपल, ये हमने समझ लिया, समझ बागया, ऐसे आप करके देख लेना, मैं एक जांप्ल में दे देंगे आपको इस तरीके से किया को इसा आयरुमेटिक है यह नहीं है तो आप ऐसे करके देखना है यह यह बताना है तो ऐसे करके टेखे लिएँ अभी और आग्जांपल देख लो यह पायरोल का कए यहाँ पर एक इस पे क्या एच एच है तो साइक्लिक तो है यह साइक्लिक है और एक पाइबोन एक सिवाबोन एक पाइबोन एक सिवाबन यहां कितने होगी आहां लॉन पेर यहां लॉन पेर यहां यह है लॉन पेर ओफ इलक्ट्रोन क्या है यहां लॉन पेर ओफ इलक्ट्रोन पाइ सिग्मा पाइ सिग्मा लॉन पेयर और यहां लिग दू इलेक्ट्रोन ठीक है तो इसमें देखो अब साइकलिक है हाँ प्लानर 1 ऐस्पिटो हैबिद़डलाईजेशन है यानब ऐस्पिटों मिलगत्रेशन है एक थीन 2 ऊण्चेटीन होगा कांुटल में लॉनबल्डल को इसमें कितने हैं है दो चार चार दो चार यह लॉन पेर और इलेक्ट्रोन है तो 6 यह है तो क्या हो गए हाँ 6 यह भी फोलो कर रहा है कि अब श्रीन सोट ले लो यह वैसे समझा दिया वहने साइड में समझाने के लिए बताएगे वाथ कि तुम्में जो नोट्स हैं वे जो बनवा हैं वे एक बर स्क्राइब ले लो इसका अगली अगली आश्यस देखते हैं भी कि अब इसकी हम क्या चोथ nella की लेट का इसन थैक is no benzene ring, benzene ring, the compound may be, can be aromatic, can be aromatic, if the, if the number of, number of pi electron is based, on, for n plus 2, तो आप notes में लिख लेना, मुझो मैंने समझाया था तुम्हें, अभी उसको side भी लिख लेना, या note करके लिख लेना, कैसे भी, तो notes में यह आगे से आप यह लिख होगे, 4n plus 2, if n, if n, if, n is equal to 0, if n is equal to 0, then, 4n plus 2 कितना होगा, 4n plus 2, तो क्या हो जाएगा, आप notes में, if n is equal to 1, then, 4n plus 2, कितना हो जाएगा, 4 multiply 1 plus 2, तो 6 हो जाएगा, तो इसनके example में डाल लेना, example किस-किस के लिए थे हमने बेंजीन, cycloprop benzene, यह तो example देखे थे हमने, benzyl, benzyn, और के दिखा था, पाइरोल, benzyn, पाइरोल, और एक देखा था, हमने, एक यह और देख लेना, cyclopropyl cation, cyclopropyl cation, यह example में लिख देना, ठीक है, इसके इन सोट लो, तो क्या है, यह तीन हो क्या है, aromatic compound है, तो कि हमें पता है, aromatic compound हो कैसे होने चाहिए, cyclic, planar, conjugated, और compound must have 4 and plus 2 pi electron, तो क्या होंगे वो, aromatic compound, तो aromatic compound, benzyn, pyrol, cyclopropyl, cation, अगर आप पूछा जाता है, तो आप लिख देना, optional हो, यह कैसा हो, आप देख के, लिख देना, तो screenshot ले लो, फिर हम आगे चलते हैं, आगे पढ़ेंगे, calculate structure of benzyn, तो unit 4 का हमारा क्या है, यह वाला topic है, आज calculate structure of benzyn, calculate का, जो benzyn का structure है, उसमें क्या बदाएंगे, कैकुले ने benzyn अनू में, 6 से carbon, 6 carbon atoms, 6 पर्मानों से बनी, एक hexagonal या सस्ट कोनी है, रिंग प्रस्तुत की, जिसमें पिट्ती, एक carbon पर्मानों से, एक H पर्मानों जुड़ा होता है, और रिंग में एकांतर से एकल बंद, यानि के, यह single bond, और double bonds, एकल बंद वे दिव बंद उपस्तित होते हैं, इस पिरकार, carbon पर्मानों की चारो सहीं जुड़ा है, वैलेंसी जो है, वो क्या हो जाती है, पून हो जाती है, कैकुले पर्जेंटिड ए हेग्जागोनल रिंग, made up of 6 carbon atoms in the benzene molecule, in which 1H atom is attached to each carbon atom, and single bonds and double bonds are present alternately in the ring, thus all 4 balances of the carbon atoms are completed, तो देखो, इसकी जो है, कैकुले की, हेग्जागोनल जो इस टेक चाथा बेंजीन का, यह देखो, इधर बना दूँ में, एक बाइ स्क्रिंसोट लो आप, हो गया होगा, तो देखो, इधर बनाती हूँ में, यह क्या है, वो यह बेंजीन ही, आपको पता ही है, तो क्या है, 6C है, कितने 6 carbon, यह क्या है, पोइंट से, रुको एक सेकंड, देखेगा भी, तो देखो क्या है, बीच में पता ने दिखा या नहीं, तो में यह carbon, 6 कितने है, कार्भण यह किया बना रहे हैं क्या गोले कें ऊस्ट्राक्प रूबए बेंजीन और इसी के बारे में इस्ट्राक्प देलो का नवे अम यहां जंस कर दो यहां बना देते हूं मैं एच यह आपने ले लिया होगा इधर ऐसे इस फिर ले लिया होगा तो मैंथ यह stake कर दिया थेक है इस उडुका अब नर्ट कर दो आए ऱरे कारवन फर एच हम कर देते हैं आटेच कर दियाही कर दियाया का kia गया यह क्या दबल कर दिया यह सिंगर फिर डबल डबल ठीक है यह तो बोल रहा अगे दिखो 10 all 4 valences of the carbon atoms are complete और पिर क्या है इसकी carbon atom की चार we 거죠 complete हो यह हो रही है कैसे हो रही है दो तो बॉंड यहे रहे 2 एक यह 3 और एक चार complete यहां पर बिशेसे 1 2 2 हैं इसके भी बना लो यह एच्छ है क्योंकि अगर आप पढ़ रहे होंगे समझ रहे होंगे तो वैसे भी जाज जाएगे नीचे इस वाले कारपन पर भी नीचे है है तो इसलिए मत बोलना देखने रहा मैंने बता दिया इसके इंसोर्ट हो गया होगा है अब आगे क्या पढ़ेंगे हम इविडेंस इन फेवर ओफ कैकुले फोर्मुला कैकुले सूत्र के पक्षमे पिर्मार्ट तो पहला क्या है देर आर पहला लिखते हैं देया यहां देया on there are three double bonds three double bonds present in present in benzene which explains which which explains explains the addition the addition reaction of benzene यह है benzene तो क्या है there are three double bonds present in benzene which explains the addition reaction of benzene तो बेंजीन में यह देखो यह बेंजीन है इसमें क्या कहा है वो बता रही हूं यह बेंजीन है बेंजीन में कितने तीन double bond क्या है पर्जेंट है three double bonds present in दो तीन तो तीन double bond to present हो गए विच यह क्या करते हैं यह योग अभी क्रिया हो के व्याख्या ठीक है यह क्या करते हैं यह क्या they hope next voila all at atoms at atoms all at atoms present present in benzine ah equivalent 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 ची क्या है यानि benzine में जो H पर्मानू क्या है उपसित होते है यह benzine है यह बेंजीन में जो H atom है वो सेम होते हैं सेम होते हैं एक्विवेलेंट ठीक अब नस्व देखो बाइदा रियक्शन ओफ O3 Onbenzene Onbenzene Benzene Benzene Tri-Ozonide Benzene Tri-Ozonide Ozonide is formed Is formed Which on Which on hydrolysis Which on hydrolysis Is three molecules Of Three molecules Of glycosyl Glyco Glycosyl This reaction Confirms This reaction Confirms Calculate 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 formula तो देखो Benzene Benzene पर O3 की किरिया से By the reaction Of O3 Onbenzene Benzene पर O3 की किरिया से Benzene Tri-Tri-Ozonide बनता है Benzene Tri-Ozonide Is formed Benzene Tri-Ozonide बनता है जो जल अफगटन पर Which on Hydrolysis Which on hydrolysis जो जल अफगटन पर Three atoms यानि तीन अनू Glycosyl क्या करता है बनाता है तो यह अभी किरिया Calculate This reaction Confirms Calculate Formal से यह reaction जो है Calculate की सूत्र की क्या करती है पूस्टी करती है एक बार इसे वैसे समझ लेते है क्या कहा पहले ले लेंगे हम बैंजीन दिख रहा है हाँ बैंजीन ले लिया अब क्या लेंगे O3 Ozone यह ले लेंगे प्लस 3 O3 तो क्या पराप्त होगा इसे Tri-Ozonide तीक है वही तो बनेगा बैंजीन Tri-Ozonide इस फॉर्म यह तो लिखा है यह जो हम अब समझ रहे है वो यह लिखा है बैंजीन बैंजीन ले लिया इसके इसके रियक्शन कराए तो क्या यह बन गया हमारा एको थोड़ा से नीच्चे बनाना पड़े है एक साइक यह यहां ले लो यह बैंजीन ले लिया दिखेगा हाँ दिख रहा है बैंजीन यह देखो दिख रहा है एक सेकंड अभी दिखेगा इसके सोट ले लो पहले आप इसके सोट लो आप दिख रहा होगा यह है बैंजीन ट्राइयोकसाइड अब क्या करना है इसका हाइड्रोलाइसिस हाइड्रोलाइसिस होगा ना on hydrolysis तो किसकी परजेंस में जीन की परजेंस में इसका क्या करा देंगे hydrolysis करा देंगे तो क्या बन जाएगा हमारा त्री से अच्चो ए सी अच्चो प्लस एस्टो एस्टो ये भार यह यह इसकी इसकी शॉल यह भी 2 अब लेव स्किरसों प्लस हां अब देखो अब क्या पढ़ेंगे हम क्याले सूतर के दोश्ट्रोपेक ओव क्याकुलेश ऐस्टो फॉर्मवला या डैमरेटीज ओफ क्याकुलेश क्याकुलेश फॉर्मला तो और बेंजिन मिम्स ओन न्ली वन ओर तो डाइव स्विटीय तो विटी अधा च्छिपितुटाइडप्रो नीजिन कि व्र तो आर पोसीबल फ्रॉम कैकुले फॉर्मॉला तो इसमें क्या है ज़ो जब देता है लेकिन क्या को लेके जो फॉर्मूला है क्या कुला ने तो फॉर्मूला दिया वो दो ओड़तो डाइ सब्सक्रीटूटिट क्या करें है संभौ है तो एक तो यह ए ए और यहां ए यहां ए यह क्या हो गया? पोजिशन का हमें पता है यह 1, 2 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो यहां क्या हो जाएगा? 1, 2 दाई सब्स्टिटूटिट डेरिवेटिव और एक क्या हो गया? 1, 6 सब्स्टिटूटिट डेरिवेटिव एक बाई स्किन सॉट लेलो अब देखो नेक्स्ट जो कैकूले सूतर का दोस है वो क्या है? देर अर थ्री डबल बोन्स पर्जेंट इन बेंजीट यट बेंजीट डज नोट बिहेव लाइक एन अंसैचुरेटिट कंपाउंड तो इसमें क्या गहा है? बेंजीन में तीन जो है तीन दूबंद है फिर भी बेंजीन एसंतरप्ट योगिक की तरह क्या नहीं करता? विवार नहीं करता इसके विपरित बेंजीन इस्टाई और संतरप्ट योगिक की तरह क्या करता है? विवार करता है तो इसमें क्या है इसमें हमने पढ़ा है जो बेंजीन है उसमें डबल और ट्रीपल बॉंड हो तो ऐसंतरप्त होता है ठीक है क्या हो डबल और ट्रीपल बॉंड हो तो ऐसंतरप्त होता है लेकिन आसंतरप्त की तरह क्या नहीं करता है विहवार नहीं करता है लेकिन सिंगल ब फिर बी यहácink Tsuk seniors कि तरह क्या है नहीं करता तो यह होता है इसके इन सोट ले लो तो नग्स देखो remedies for the defects of calculate formula calculate sutra के दोस का निवारा को चैकुले ने पहरे देखो calculate himself remove the first defect and said that the three double bonds in benzen keep oscillating continuously between the adjacent C carbon C atoms due to which two forms of benzene are possible these forms keep changing into each other that is why all the carbon carbon bonds are that same कि कैकुले ने पहले क्या करा स्वम खुद से अपने क्या दोस का निवारण क्या अपने दोस को क्या क्या दूर क्या और बताए कि अपने निकट वर्ति क पांगों के बीच लगातार क्या क्या रहते ना की होते होते हैं इसा कारण सभी carbon carbon समान है तो क्या है यह दोलन करते रहते हैं दोलन करने के खार यह है तो स्ट्रीक्चर सेम पर क्या है इंका डबल बॉण चेंज होता रहता है क्या से देखो अब यह है यह जैसे हमने यह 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 ए यह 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 है तो सेम पर यह उसी लेटिंग का कारण दोलन करने का नहीं कर देखो पहले तो यहां था पिर यहां आ गया यह देखो डबल बॉंड क्या चेंज है इस पर ले लो एक बार अभी यह देखो क्या कुले कुड़ नोट एक्सप्लें डाक्स्टा ओर्डिनरी बिहेवियर ओफ डबल बॉंड क्या कुले जो है दूबंधो के ऐसा धरन वियवार की क्या नहीं कर सका व्याठ्ख्या नहीं कर सका तो एक बार स्क्रीन सोट लेलो तो आहे आपको एक क्लियर हुआ होगा आपसे आपकी क्लास डेली डेली लिया करूंगी डेली चलेंगी और आपस लेवर जन्दी से जन्दी हम कंपलिट हो जाएगा तो आज के लिए इतना ही थैंक यू